Hello everyone, welcome to my YouTube channel summyranjeet rasoi vlog. तो आज मैं शेयर करूंगी दिवाली स्पेशल kajukatli रेसिपी या kaju का बर्फ़ी भी इसे बोल सकते हैं। जो तो kaju का बर्फ़ी बनाने के लिए क्या-क्या चाहिए वो मैं अभी बताती हूँ। kaju barphi बनाने के लिए सिर्फ इस kaju और चीनी और इलायची पाउडर चाहिए। तो चलिए कुछ इस तरह से बनाते हैं। एक कप मैं यहाँ kaju ले ले रही हूँ और इसे अच्छे से ग्राइंड कर लेना है। इसे ग्राइंड कर लूँगी और जितना kaju लिए हैं उससे हाफ चीनी लेना है। मैं यहाँ एक कप kaju ली थी तो हाफ कप चीनी ऐड कर रही हूँ और हाफ कप ही पानी ऐड करूँगी। गैस का फ्लेम ऑन है और इसे अच्छे से चाशनी बनाऊँगी। इस तरह से घोलते हुए चाशनी बना लेना है। देख सकते हैं ऐसे चिपचिपा हो जाए, हाथ से चेक कर ले। तब इसमें जो kaju का पाउडर ग्राइंड करके रखा हुआ था उसे डाल लेंगे, उसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। इसे अच्छे से मिक्स करना है ताकि इसमें गुठली बना न रह जाए। देख सकते हैं कुछ इस तरह का टेक्सचर में आ जाएगा। अगर घी पसंद हो तो आप इसमें घी भी डाल सकते हैं, उससे भी टेस्ट और भी अच्छा आ जाता है। ऐसे मैं यहाँ इलायची पाउडर ऐड कर रही हूँ, इससे भी टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। इसे घोलने में थोड़ा टाइम लगेगा, 10 से 15 मिनट तक अच्छे से इसको कुक करेंगे। देख सकते हैं कुक करते करते इस टाइप का वो आ जाएगा। तब इसे बटर पेपर या फिर एल्युमिनियम फॉइल हो उस पर मैं यहाँ घी लगा ले रही हूँ, जिस पे मैं इसे घोल को निकालूंगी। तो देख सकते हैं घोल मेरा रेडी हो गया है सेट करने के लिए। तो इस पे मैं निकाल लूँगी इसे। देख सकते हैं कितना अच्छा टेक्सचर है। इसे निकालने के बाद 2 घंटे तक छोड़ देंगे। अगर ये ज़्यादा गिल्ला है और सेट अगर नहीं हो पाएगा तो इसे फिर से हम कढ़ाई में डाल के 2-4 मिनट के लिए इसे मीडियम फ्लेम पे पका लेंगे। और अगर सेट हो जाता है तो अच्छी है। ये मैं सिल्वर पेपर लगा रही हूँ, जो मिठाई पे लगते हैं वो सिल्वर पेपर कुछ इस तरह से मैं लगा लूँगी और इस तरह से मैं इसे कट कर लूँगी। ये 2 घंटा हो गया था तो इस तरह से मैं सेट हो गया है kajukatli, तो इसे कट कर लूँगी। इसे बनाने में कोई भार नहीं है, आसानी से इजली बन जाता है।
तो देख सकते हैं मेरा kajukatli बनकर रेडी है, दीपावली स्पेशल। तो आप लोग भी बनाइए और इंजॉय कीजिए kajukatli रेसिपी घर का। और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें एंड शेयर करें। Thanks for watching, bye bye. और भी रेसिपी देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें एंड शेयर करें।